हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं दीपिका और मेरे parthpihukitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ। बनाने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो उसे लाइक ज़रूर करिएगा और अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही में बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा, उससे मेरी न्यू रेसिपी के नोटिफिकेशन आप तक आते रहेंगे। और मेरी रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आपके कमेंट से मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए फिर रेसिपी स्टार्ट करते हैं। आज हम बनाने जा रहे हैं।
फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ mango falooda, जो कि बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है। इस रेसिपी को आप लास्ट तक देखिएगा, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा और बहुत ही टेस्टी रहता है इसे खाना और झटपट बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए मैंने सबसे पहले यहाँ पर एक कढ़ाई लिया और मैं एक छोटा चम्मच इसमें घी डाल रही हूँ। ये घी हल्का सा गर्म हो जाए। अब मैं यहाँ पर रेडीमेड सेवई डाल रही हूँ, जो कि मार्केट में बहुत ही इजीली मिल जाती है। पतली वाली सेवई है ये, अभी भुंजी नहीं है। दो प्रकार की आती है, एक ब्राउन वाली होती है, एक वाइट वाली होती है। जो ब्राउन होती है वो भुंजी होती है और जो वाइट होती है वो कच्ची होती है। तो इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर आपको इसे भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनना है। फ्रेंड्स, ये मैं मार्केट वाली यूज़ कर रही हूँ। अगर आपको होममेड यूज़ करना है तो मैंने उसकी रेसिपी डाल रखी है और मैं उसका आई बटन पे लिंक दे दूँगी। आप देख सकते हैं कि जो होममेड फलूदा बनता है वो उसे कैसे बनाते हैं। इसे लगातार चलाते हुए लो फ्लेम पर आपको ही गैस रखनी है, अभी हाई नहीं करनी, नहीं तो सेवई जो है जल जाएगी। और मैं इसे लगातार चला रही हूँ पलट पलट कर। तो ये सेवई हमारी भुंज गई है। अब मैं इसमें दो कप, दो ग्लास दूध डालूँगी। ये 250 ग्राम ए, मतलब आधा लीटर दूध है पूरा जो मैंने डाला है वो अभी 250 ग्राम है और फिर से मैं डाल रही हूँ तो ये आधा लीटर मैंने टोटल दूध डाला है। और जो सेवई मैंने यूज़ की है वो एक कप सेवई है, एक कप से थोड़ी सी कम होगी। और ये अच्छे से मुझे पकाना है। इसे पकाने के लिए मैंने हाई फ्लेम कर दिया है ताकि हमारी जो सेवई है, दूध है, अच्छे से खौल जाए, जल्दी खौल जाए। तो मैंने हाई फ्लेम कर दिया है। बहुत ही सिंपल रेसिपी और बहुत ही आसान रेसिपी है। अब मैं इसे मीठा करने के लिए चीनी डाल रही हूँ। अगर आपका जो आम है वो बहुत मीठा है तो आप थोड़ी सी कम चीनी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर टोटल चार चम्मच चीनी डाल रही हूँ। आप थोड़ी सी बढ़ा भी सकते हैं और थोड़ा सा घटा भी सकते हैं। तो चीनी भी मैंने डाल दिया। अब इसे अच्छे से खौलाने के बाद जब ये थोड़ा सा दूध अच्छे से खौल जाएगा, मैं इसे पाँच मिनट के लिए पकाऊंगी मीडियम फ्लेम पर, जब ये खौलने लगेगा। और इसे ठंडा होने के लिए मैं छोड़ देती हूँ क्योंकि अच्छे से खौल गया। ठंडा होने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो मैं यहाँ पर बासिल सीड्स होते हैं, इसे मैं तुलसी के बीज होते हैं, इसे अच्छा सा टेस्ट आता है। तो मैंने एक चम्मच लिया है, बहुत ज़्यादा भरकर भी नहीं लिया चम्मच क्योंकि फूलने के बाद बहुत ज़्यादा हो जाता है। और इसे मैंने पानी में डालकर दस मिनट के लिए रख देना है। दस मिनट बाद ये खूब बड़े-बड़े से हो जाएंगे फूल कर और काफ़ी अच्छा हेल्दी भी होता है, टेस्ट भी अच्छा लगता है। अब इसे मैं आगे दिखाती हूँ। मैंने यहाँ पर एक जो आम लिया है वो काफ़ी बड़ा साइज़ का है और जो आम लिया है वो पका है और काफ़ी मीठा भी आम है। तो मैं इसे काट लेती हूँ। आप चाहे कोई भी आम ले सकते हैं, जो भी आपको आपके पास में अवेलेबल है और जो भी आपको पसंद है, बस आम मीठा होना चाहिए और पका होना चाहिए। अब मैंने इसे काट लिया है और इस तरीके से मैं इसे काट ले रही हूँ। थोड़े से मुझे पीसेस में आम चाहिए तो मैं इसे छोटे छोटे पीसेस में काट ले रही हूँ क्योंकि इसे जो फालूदा है उसमें डालने के लिए मुझे थोड़े छोटे छोटे पीसेस की भी ज़रूरत है। तो इस तरीके से मैंने इसे अलग कर लिया है और बाकी जो बचा आम है वो मैं इसे पीसूँगी, इसका पेस्ट बनाऊँगी। तो इसे मैं मिक्सी में डालकर इसे पीसूँगी, इसलिए मैं इसे भी अलग से काट ले रही हूँ। और मैंने जार ले लिया, मैं इसे जार में डाल दे रही हूँ ताकि इसका मैं अच्छे से पेस्ट बना सकूँ। और जो पेस्ट आप बनाएँगे वो बिल्कुल लम्स फ्री होना चाहिए, बिल्कुल भी उसमें एक भी आम के पीसेस नहीं होने चाहिए, क्योंकि हम लोग अगर हो भी रहे हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन पेस्ट हम बना रहे हैं तो वो अच्छे से हो जाएगा। आम का जो पेस्ट बनता है वो बहुत ही ईजिली हो बन जाता है। तो ये जो हमारी सेवई है जो हमने दिखाया था आपको, जो बनाया था, वो इतनी गाढ़ी हो गई है। तो आप यहाँ पर आधा लीटर दूध ही यूज़ करिएगा, नहीं तो फिर और ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। और मुझे जितनी गाढ़ी चाहिए थी वो इतनी गाढ़ी सही है। तो जो आम का पेस्ट मैंने बनाया था वो मैंने इसमें मिक्स कर दिया। और मिक्स तब करना है जब आपका जो सेवई है वो रूम टेम्परेचर में पूरी तरीके से ठंडी हो गई हो, बिल्कुल भी गर्म नहीं होनी चाहिए। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं थोड़ा सा केवड़ा एसेंस डाल रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पर बटर स्कॉच या वनीला एसेंस या मैंगो एसेंस, जो भी आपको अच्छा लगे, आपके पास में अवेलेबल है वो डाल दीजिए, उससे टेस्ट अच्छा हो जाता है। तो वो हमारा तैयार हो गया है। और ये जी अलसी जो सीड्स हैं, जो हमारे तुलसी के बीज हैं, वो अच्छे से फूल गए हैं, पानी उन्होंने अच्छे से पी लिया है। तो मैंने इसे ग्लास में डाला है और अब मैंने यहाँ पर थोड़ा सा रूह अफ़ज़ा डाला है। रूह अफ़ज़ा अपने टेस्ट के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं कि जितना भी आपको मीठा पसंद है, क्योंकि मैंने जो फालूदा बनाया उसमें बहुत ज़्यादा चीनी यूज़ नहीं किया है, मैंने सिर्फ चार चम्मच चीनी यूज़ किया है। और जो मैंने mango falooda बना के रखा है वो मैंने आधा थोड़ा सा डाल दिया है। अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा टूटी फ्रूटी डाल रही हूँ। आप चाहे तो यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं या कोई भी फ्रूट्स डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर टूटी फ्रूटी डाल दिया क्योंकि मुझे टूटी फ्रूटी का जो टेस्ट होता है फ्रूट वो बहुत ही अच्छा लगता है। मैंने इसे डाल दिया, थोड़ा सा मैंगो डाल देती हूँ, इसलिए मैंने थोड़े से पीसेस बचा लिए थे ताकि जो हमारा देखने में अच्छा लगे। अब मैं थोड़ा सा रूह अफ़ज़ा थोड़ा सा और ऊपर से डाल देती हूँ। इससे क्या है, हमारा जो mango falooda बन रहा है वो देखने में बहुत सुंदर लगेगा और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। तो और मैंने थोड़े से तुलसी के बीज और डाल दिए हैं ऊपर से ताकि और अच्छा देखने में लगे। इसी तरीके से मैं दोबारा से करूँगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी इजी सी सिंपल सी रेसिपी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ मेरी रेसिपी को लाइक ज़रूर करिएगा। और आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरी रेसिपी को अगर आपको पसंद आती है तो इसे लाइक करिएगा। और अगर अभी तक आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही में बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा, उससे मेरी न्यू रेसिपी के नोटिफिकेशन आप तक आते रहेंगे। और अगर आप मेरी रेसिपी ट्राई करते हैं, आपको पसंद आती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इसी तरीके से इंटरेस्टिंग रेसिपी लाती रहती हूँ। तो और बहुत ही ईजी एंड सिंपल रेसिपी झटपट बनकर तैयार हो जाती है। अब आप चाहें तो इसे इस तरीके से भी खा सकते हैं या फिर आप इसे फ्रिज में 10 मिनट के लिए रख दीजिए, ठंडा हो जाए उसके बाद खाइए। और बहुत ही टेस्टी है। मेरी रेसिपी को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू. फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए bye bye, take care friends.